सो गाइस, कभी कभी क्या होता है कि आपका लैपटॉप में आपका जो स्क्रीन है वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, जूम हो जाता है और आपको समझ में नहीं आता कि ये प्रॉब्लम मेरा कहां से आ गया है। तो दोस्तों आप लोग टेंशन मत लीजिए, आज की इस वीडियो में हम लोग इसका पूरा डिटेल को जानने वाले हैं कि आप लोग इसको किस तरह से ठीक कर सकते हैं। तो फिलहाल आप लोग जो स्क्रीन में देख पा रहे हैं कि अचानक से क्या होता है कि आपका इस तरह आपका लैपटॉप या तो डेस्कटॉप में हो जाता है, ठीक है, जैसा कि अभी आप लोग देख पा रहे हैं। और कर्सर को आप लोग जब इधर उधर घुमाते हैं तो इस तरह से कुछ आपको देखने को मिलता है और आपको समझ में नहीं आता कि ये कहां से हो चुका है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इसका हम लोग पूरा डिटेल को जानने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों चैनल में फर्स्ट टाइम आते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी बिल्कुल ही प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों रोजाना मैं आपके लिए इसी तरह के नए नए वीडियो लेके आते रहता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपना लैपटॉप या तो आपके पास अगर डेस्कटॉप है तो उसको ओपन कर लेना है और ओपन कर लेने के बाद आपको क्या करना है, विंडो बटन और साथ में माइनस या प्लस का बटन को अगर आप लोग प्रेस कीजिएगा तो वो छोटा बड़ा होता है, ठीक है। तो फिलहाल मैं विंडो बटन को दबा चुका हूं। उसके बाद अगर हम लोग माइनस को दबाते हैं तो देखिए ये मेरा छोटा हो रहा है। अगर हम लोग विंडो बटन दबा कर प्लस को दबाते हैं तो ये मेरा देखिए बड़ा हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर जब आप कर्सर को लेंगे तो ये इधर उधर होगा। अब ये प्रॉब्लम दोस्तों जेन्युइन सा है, लेकिन जिसको नहीं मालूम है वो काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं कि ये मेरा प्रॉब्लम जो है वो कहां से आ गया है। तो गाइस इसको आपको हटाने के लिए सिंपल सा आपको प्रोसेस करना है, विंडोज और प्लस माइनस को अगर आप लोग दबाएंगे तो ये छोटा और बड़ा होता है। तो फिलहाल चलिए ये बहुत बड़ा हो चुका है तो इसको मैं कंट्रोल और माइनस दबा के इसको छोटा कर लेता हूं। और दोस्तों ये आपका जो स्क्रीन है वो आपका फिर से आपका ओरिजिनल फॉर्म में आ जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ। अभी तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।